तो दोस्तों देख सकते हो multibagger stock announce sixty five rupees special interim dividend और इसका रिकॉर्ड डेट, एक्सपायरी डेट सब निकल कर आ चुकी है। इस स्टॉक का मार्केट में वैल्यू है सिर्फ सात सौ पचास रुपया, लेकिन स्टॉक ने यहाँ पर पैंसठ रुपया का एक पर शेयर dividend देने वाला है, जो बहुत ही बड़ा dividend है। तो शेयर कौन सा है चलिए हम देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो शेयर का नाम है Forbes company and limited. Forbes company limited ने यहाँ पर पर शेयर पैंसठ रुपया का एक बड़ा dividend का अनाउंस किया है। तो आप देख सकते हो जैसे इसका अनाउंसमेंट होता है स्टॉक का प्राइस में आज लगभग दस परसेंट से ज़्यादा, दस परसेंट तक का तेज़ी आज देखने को मिला था। जैसे अनाउंसमेंट हुआ देखिए शेयर कितने तेज़ी से ऊपर की तरफ भाग रहा है। तो शेयर का वैल्यू है सिर्फ सात सौ अट्ठानवे रुपया। फिलहाल आज ही ये आया है क्योंकि आज सात सौ बीस तीस रुपये के आसपास था। तो देखिए कितना तेज़ी से ये स्टॉक ऊपर की तरफ भाग रहा है। तो अगर आपको फोर्ब्स कंपनी लिमिटेड का शेयर का dividend चाहिए, मतलब पैंसठ रुपये पर शेयर का dividend चाहिए, तो आप भी इस कंपनी का स्टॉक को बाय कर सकते। तो देख सकते हो फोर्ब्स कंपनी की तरफ से इसका एक्सपायरी डेट सब निकल कर आ चुकी है। आप देख सकते हो ट्यूसडे अगस्त 25 यानी पच्चीस अगस्त को इसका रिकॉर्ड डेट रखा गया है। अगर आपको फोर्ब्स कंपनी का पैंसठ रुपये पर शेयर का dividend चाहिए तो आपको पच्चीस अगस्त से पहले इसका शेयर को बाय करना होगा, तभी आप एलिजिबल हो जाएंगे। उसके बाद अगर करोगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। अगर हम फोर्ब्स कंपनी लिमिटेड का शेयर के परफॉर्मेंस देखते हैं तो भी अच्छी है। तो दोस्तों अगर हम फोर्ब्स शेयर की परफॉर्मेंस को देखते हैं तो देखिए अगर पिछले पाँच दिन का परफॉर्मेंस देखें तो पिछले पाँच दिन में कंपनी ने लगभग अस्सी परसेंट तक का रिटर्न मार्केट में दिखा है। सिर्फ पाँच दिन में अस्सी परसेंट, आप अंदाज़ा लगे कि कितने तेज़ी से स्टॉक भाग रहा है। अगर हम पिछले एक महीने का रिटर्न के देखते हैं तो पिछले एक महीने इक्यानबे प्रतिशत तक का रिटर्न मार्केट में दिखा है। पिछले छः महीने को दिखा जाए तो देख सकते हो लगभग पचानबे परसेंट तक का रिटर्न मार्केट में दिखा है। अगर हम लॉन्ग टर्म देखते हैं, मतलब पिछले एक साल को रिटर्न को अगर दिखा जाए तो इस कंपनी ने पिछले एक साल में दो सौ बारह परसेंट तक के रिटर्न दिखाई है। तो आप सिर्फ dividend के लिए नहीं, इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म बाई के लिए भी आप बाई कर सकते हो, जो कि अच्छी लॉन्ग टर्म स्टॉक देखने को मिल रहा है फिलहाल। तो अगर आपको इस स्टॉक की तरफ से पैंसठ रुपये पर शेयर dividend चाहिए तो आप पच्चीस अगस्त से पहले इस स्टॉक को बाई कर लीजिए और मेरे ख्याल से स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छी रिटर्न देने वाला है, तो आप इसे ज़रूर बाई कर सकते हो।